Hello everyone, welcome to my channel, मेरा नाम है धीरज और आज हम डिसकस करने वाले हैं सब्जेक्ट Environmental Engineering का, ठीके, तो देखो कि Environmental Engineering में Sedimentation Tank देखेंगे, Floculation देखेंगे, and Filtration देखेंगे, ठीके, देखो कि Sedimentation Tank में पिछली बार क्या एक्जाम में पूछा गया था, क्या repeatedly आया था, Floculation में देखेंगे, and Filtration में देखेंगे, क्या repeatedly पुछे गया थी, पिछली बार एक्जाम में, और क्या-क्या important है, PWD के लिए, SSCG, and RRB के लिए, ठीके, कि देखो कि आप मेरे चानल पर जाईए, आप वहाँ पर प्लेइलिस्ट है, मैंने प्लेइलिस्ट बनाई है, अलग-अलग सब्जेट की specially, and वहाँ पर आपको Assignment और Tutorial मिल जाएंगे, ठीके, हर एक सब्जेट की, इच सब्जेट की, ठीके, तो चलो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, कि देखो की हम, पहले देखेंगे हम Sedimentation Tank, ठीके, तो देखो की Sedimentation Tank में आपको Overflow Rate पुछा जाता है, Overflow Rate पुछा जाता है एक्जाम में, ठीके, तो देखो की Overflow Rate क्या-क्या होता है, ठीके, तो देखो की सबसे पहले मैं यहाँ पे दो कॉलम बना लेता हूँ, Simple है, एन्हें दोनों कंडेशन के लिए आपके दिया है, कि पहला है कि For Plain Sedimentation, For Plain Sedimentation, और Second है आपका For Sedimentation with Coagulation, ठीके, For Sedimentation with Coagulation, ठीके, मैंने यहाँ पे दो कॉलम मना लिया, कि देखो की आप For Plain Sedimentation के लिए आपको जो ओवरफ्लो जो रेट आपको ध्यान में रखना पड़ेगा, वो है आपका 12,000, 12,000 to 18,000, 18,000, किस में होगा, लीटर पर मीटर स्क्वियर पर डे में होगा, ठीके, आगा इतना समझ में, देन आपको बोला कि For Sedimentation with Coagulation, उसके लिए आपको ओवरफ्लो रेट पता रहना चाहिए, वो है आपका 24,000, 24,000 to 30,000, 30,000 लीटर पर मीटर स्क्वियर पर डे होगा, ठीके, आपको बस इतना आपको ध्यान में रखना है, इस Sedimentation टैंग में, ठीके, आपको ओवरफ्लो रेट, ठीके, देन हैं आपका कि Detention टैंग, यह होगा आपका ओवरफ्लो रेट, ठीके, तो देखो कि आपको ओवरफ्लो एक मिट, मैं आपको ओवरफ्लो रेट का थोड़ा definition बता जेता हो, ठीके, यह पुछी नहीं जाती पर आपको पता रेट, ठीके, ओवरफ्लो रेट होता है, आपका Discharge upon Surface Area, ठीके, Discharge upon Surface Area, ठीके, ओनली मैं आपको Exam Point of Important, Important बता रहो, ठीके, क्या-क्या होता है, और क्या-क्या पुछा जाता है, ठीके, देन हम देखेंगे कि Detention Time, ठीके, Detention Time आपको पुछा जाता है, ठीके, Detention Time, ठीके, तो देखो, मैं आपए फिर से दो कॉलम बना लेता हूँ, ठीके, मैं आपको दौंड़ो बना लिया, तो देखो कि आपको यापको लिखना है कि For Plane Sedimentation, पहले कॉलम में आपको लिखना है For Plane Sedimentation, Second Column में आपको लिखना है For Sedimentation with Coagulation, जो मुने अभी लिखाता sedimentation with coagulation के लिए तो देखो कि 428R जो होता है वो होता है आपका for plain sedimentation के लिए और 224 होता है HR में ठीक है वो था आपका 224 होता आपका for sedimentation with coagulation के लिए आपको ध्यान में रखना है detention time 8 detention time आपको पुछा जाता है exam में ठीक है देन है आपका कि flocculation ठीक है तो देखो कि flocculation में आपको क्या क्या ध्यान में रखना पड़ेगा ठीक है तो simple आपको flocculation में आपको detention जो time होता है detention जो आपका time होता है आपके में लिख लेता है detention time तो detention time आपको पता रहने जाए कि 10 to 30 minute 30 यह जो होता आपका detention time उनली फ्लोकुलेशन के लिए ठीक है देन आता आपका सेकंड टॉपिक फिल्ट्रेशन ठीक है तो देखो कि फिल्ट्रेशन में दो टाइप आते हैं पहला आता आपका स्लो सैंड फिल्टर स्लो सैंड फिल्टर देन आता आपका रैपीड सैंड फिल्टर रैपीड सैंड फिल यह आता है एक्जाम में और आया भी है तो चलो हम पहला डिस्कस करते हैं कि slow sand filter तो आपको slow sand filter में आपको क्या-क्या ध्यान में रखना पड़ेगा तो देखो कि slow sand filter में आपको सबसे पहले आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि depth of the sand depth of sand जो आपकी sand की जो आपकी depth होती है ओर रहती है आपकी 90 to 110 cm ठीक है 110 cm यह होती है आपकी depth of the sand ठीक है दिन है आपका second point है आपका कि जो depth of filter होता है depth of filter ठीक है depth of filter आपको ध्यांद में रखना पड़ेगा 2.5 to 3.5 cm ठीक है 2.5 to 3.5 cm और आपको next point आपको ध्यांद में रखना पड़ेगा जो plan जो एरिया होता है filter का plan area of filter मैं आपकी लिख लेता कि plan area of the filter ओर रहता है आपका 100 to 200 meter square 100 to 200 meter square आपको यह बहुन आपको ध्यांद में रखना पड़ेगा और last के दो point बचे है ठीक है next point आपका fourth point है आपको design period आपको design period आपको ध्यांद में रखना पड़ेगा हम कितने period के लिए इसको design करते है 10 years के लिए हम इसको design करते है आपको ध्यांद में रखना पड़ेगा इस is the most important यह आया है exam में और देखो कि fifth आपका last point है आपके frequency जो होती है cleaning की जो frequency रहने चाहिए आपकी cleaning की filtration के लिए वह रहने चाहिए आपकी one two three month कितनी रहने चाहिए one two three month आपकी यह frequency रहने चाहिए cleaning की ठीक है यह होगा आपका only slow sand filter के लिए अब हम देखेंगे कि rapid sand filter के लिए rapid sand filter के लिए मैंने आपके लिख लिए rapid sand filter तो देखो कि rapid sand filter में आपको क्या क्या धान में रखना पड़ेगा first point है आपका कि one minute हाँ तो first point है आपका कि sand जो layer रहने जो sand की जो layer depth होती है वो आपकी 60 to 90 cm this is the sand layer depth sand layer depth then आपका second point है कि जो tank की जो depth होती है tank की जो आपकी depth होती है rapid sand filter के लिए वो रहती है आपकी 2.5 meter to 3.5 meter ठीके देन है आपका जो area हम लेते है rapid sand filter के लिए वो हम लेते है कि 10 to 80 that is 80 meter square each unit ठीके बस आपको इतना धान में रखना है और आपका last point है कि जो हम rate of washing करते है और rate of washing आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि 1515 to 90 centimeter rise per minute कितना है rise per minute यह आपको ध्यान में रखना पड़ेगा thanks for watching this video मिलते है अगले लेक्चर में जो भी नए लोग इस वीडियो को देख रहे है तो प्लीज आप like की सब्सक्राइब के जिए subscribe पहने के बाद आप हमारे साथ connect होते है and subscribe के बाद आपको notification bell पर click करना है तभी आपको हर एक वीडियो की notification मिलते रहेगी और यह जो preparation अभी चल रहे है यह अपकी preparation है PWD के लिए SSC Jai के लिए and RRB के लिए ठीक है thanks for watching this video मिलते हैं अगले लेक्चर में